हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार ब्रेकफास्ट की रेसिपी
जिसको आप झटपट से दस मिनट के अंदर ही बना के तैयार कर सकते हो।
एकदम स्ट्रीट स्टाइल ये bread omelette आज हम बना के तैयार करेंगे। खाने में ये बहुत ही मज़े का लगता है और बनाना तो बहुत ही आसान है।
अगर सुबह के समय
आपके पास टाइम कम हो तो आप इस bread omelette की रेसिपी को बेफिक्र होकर बना सकते हो। बहुत ही क्विक बन के ये तैयार हो जाता है। तो चलिए फटाफट से बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक बाउल में यहाँ पर हम ऐड करेंगे दो अंडे। मैं यहाँ पर दो अंडे से बना रही हूँ, आप चाहे तो तीन या चार अंडे से भी बना सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा कटी हुई प्याज, साथ में दो कटी हुई हरी मिर्च बारीक, आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हो। यहाँ पे मैं हरा धनिया यूज़ कर रही हूँ। अब इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच के करीब नमक और साथ में ऐड करेंगे यहाँ पे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और ज़ीरा। और यहाँ पे मैं चाट मसाला यूज़ कर रही हूँ क्योंकि स्ट्रीट स्टाइल थोड़ा चटपटा और बहुत ही एकदम तीखा तीखा सा बनाता है। तो आप अगर चाट मसाला यूज़ करेंगे तो बिल्कुल बाहर जैसा टेस्ट आएगा। और इन सबको आपको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो बस यहाँ पे मैं चार ब्रेड यूज़ करूँगी। ये मीडियम साइज़ वाले ब्रेड है, ये मिल्क ब्रेड है। आप चाहे तो ब्राउन ब्रेड और जिस टाइप से भी आपके घर में अवेलेबल हो आप यूज़ कर सकते हैं। तो बस यहाँ पे मैंने एक पैन में तेल गरम कर लिया है। तेल डालने के बाद बहुत अच्छे से गरम कर लीजिए और उसे बहुत अच्छे से तावा पे या फ्राई पैन पे आप अच्छे से फैला लीजिए। अब हम इसमें ऐड करेंगे omelette का मिक्सचर। गैस के फ्लेम को एकदम मीडियम रखना है आपको। अब अंडे के मिक्सचर को तवे पे बहुत अच्छे से आपको फैला देना है। अच्छी तरह से इस मिक्सचर को बहुत अच्छे से स्प्रेड कर लीजिए पूरे तवा पे। अब इसके ऊपर हम ब्रेड के स्लाइसेस रखेंगे। इस तरह से ब्रेड के स्लाइसेस को आप मिक्सचर के ऊपर अरेंज कर लीजिए और इस तरह से हमें थोड़ी देर के लिए लो फ्लेम पर इसे इसी तरह से रखना है। और अब ये जो अंडा अच्छे से पक जाए और इसकी जो ऊपर की लेयर है वो थोड़ी सी ड्राई हो जाए तो अब हम इसको पलट देंगे। अगर आपने ध्यान से नहीं पलटा ना तो ये देखिए ये जो अंडा है वो टूट सकता है। तो बहुत ही आराम से आपको इसे अलट पलट करना है। आपको इसे बहुत आराम से और संभल कर पलटना है। अब पलटने के बाद दूसरी तरफ से भी हमें इसे लो मीडियम फ्लेम पर कुक कर लेना है, जिससे क्या होगा ब्रेड की दूसरी तरफ भी बहुत अच्छा सा कलर आ जाएगा। अब इसके ऊपर हम चीज़ स्लाइस का यूज़ कर रहे हैं। आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं, बिना चीज़ का भी ये बहुत टेस्टी लगता है।
अब देखिए
मैंने इसे एक मिनट के बाद दूसरी तरफ से भी पलट दिया है। अब ब्रेड के दूसरे तरफ के जो पार्ट थे उसको मैंने फ्लिप करके पलटी करके इसे दूसरी तरफ से भी पका लेंगे। अब इसे मैं सेंटर में जो बीच से है उसे कट कर रही हूँ।
जिससे ये जो omelette है दो हिस्से में डिवाइड हो चुका है। और उसके बाद अब हम इसे ट्रायंगल शेप में कट कर देंगे, जो देखने में बहुत अच्छा लगेगा। जो स्ट्रीट स्टाइल में जैसे सर्व करते हैं ना, बिल्कुल ऐसा ही लगेगा ये। आप बिना कट किए भी सर्व कर सकते हो। ऐसे कट करने से इसके टेस्ट में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप अपने मनपसंद के हिसाब का शेप दे सकते हो। इसी तरह से हमारा जो टेस्टी, मज़ेदार और झटपट से बनने वाला omelette एकदम बन के तैयार हो चुका है। तो चलिए इसे फटाफट सर्व कर लेते हैं। आप इसे सुबह के नाश्ते में बना सकते हो, ये बहुत ही आसानी से बन के तैयार हो जाता है। आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हो, ये बहुत हेल्दी और टेस्टी रहता है।
बेहद ही आसान
आसान और बहुत ही क्विक रेसिपी है। खाने में जितना ये टेस्टी लगता है, बनाना उतना ही आसान है।
तो ट्राई ज़रूर करिएगा
इस बेहद ही आसान सी ब्रेकफास्ट की रेसिपी को। और रेसिपी अच्छी लगे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।
तो प्लीज़ अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.